तो दोस्तों आज फिर से आ चुका हूँ खिलौनों की खोज में और एक बिल्कुल नए जगह में। देखना है हमें इस जगह से आज क्या क्या खिलौना मिलता है। अरे देखो यार, ये तो लग रहा है कोई खिलौना है। तो दोस्तों सच में ये तो एक खिलौना है। अरे इतना छोटू सा प्यारा सा खिलौना, ये कौन सा खिलौना है भाई? यहाँ पे लिखा हुआ है सेफ्टी फर्स्ट, और ये देखो यहाँ पे तो लिखा हुआ है एम्बुलेंस। तो दोस्तों देखो इतना छोटू एम्बुलेंस कभी भी देखा है आप लोगों ने? देख लो दोस्तों, ये रहा हमारा आज का सबसे पहला मिला हुआ खिलौना, वो भी एकदम मेरा उंगली की साइज का। देखो देखो मेरा उंगली से भी छोटा है, कितना ज़्यादा छोटा एक खिलौना मिला है, देख सकते हो दोस्तों, वो भी एम्बुलेंस बहुत बढ़िया है। तो चलो आगे बढ़ते हैं इसे हाथ में लेते हुए। अरे देखो और एक, अरे दोस्तों ये आगे भी और एक है। तो दोस्तों ये कौन सा खिलौना है देख लेना है। अरे देखो ये भी बिल्कुल इसके जैसा ही दिखने वाला एक खिलौना है। देखो साइज भी बिल्कुल सेम ही लग रहा है मुझे देखने से ही यहाँ। ये देखो दोस्तों ये लिखा हुआ है स्कूल बस। तो दोस्तों देख ही सकते हो इसके अंदर कितने ज्यादा बच्चे हैं, देखो बैठ के हंस खेल रहा है। तो दोस्तों स्कूल वाला बस है, शायद ये दोस्त लोग स्कूल जा रहा है इस वजह से इतना खुश है। तो दोस्तों चलो इसे भी उठाते हैं। और देखो दोस्तों यहाँ पे देखो और एक खिलौना, ये देखो ये कौन सा खिलौना है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सट्रीम क्लासिक कार। तो दोस्तों ये क्लासिक कार है, देखो यहाँ पे एक ड्राइवर है और कोई पैसेंजर नहीं है। इसका मतलब ये अकेला ही ड्राइव कर रहा है दोस्तों और इसमें कोई भी पैसेंजर नहीं है, तो अकेला घर जा रहा होगा। तो दोस्तों देखो हमें मिल चुका है कितना बढ़िया छोटा छोटा, ये देखो टोटल तीन खिलौना मिल चुका है। तो चलो आगे बढ़ते। अरे दोस्तों आगे बढ़ने से पहले ही देखो हमें दिख गया है और एक खिलौना, वो भी सेम। तो दोस्तों देखो कितना छोटा सा प्यारा सा और एक, ये तो ट्रक है दोस्तों, हाँ एक ट्रक है। देखो यहाँ पे एक ड्राइवर ड्राइव कर रहा है, उसके पास उसका बंदा बैठा हुआ है। और ये देखो दोस्तों ये भी शायद कोई पैसेंजर ही होगा, पर ये डस्टबिन वाला ट्रक है दोस्तों, जिसमें आप लोगों का क्या बताओ घर का कचरा वचरा कुछ भी हो सब कुछ ले जाता है ना, जो कचरा वाला ट्रक वही है दोस्तों। तो चलो ये देखो यहाँ पे हमें चार खिलौना मिल चुका है बिल्कुल सेम साइज का। देखो मेरा हाथ में आ रहा है अभी तक। तो चलो देखते हैं। अरे देखो यहाँ पे और एक, तो दोस्तों पांच मिल चुका है। देखो सेम टू सेम छोटू सा प्यारा सा खिलौना। ये कौन सा खिलौना है भाई? यहाँ पे लिखा हुआ है फायर, मतलब दोस्तों ये एक फायर ट्रक है। हाँ दोस्तों यहाँ पे फायर पुलिस बैठा हुआ है, देखो बहुत बढ़िया लग रहा है दोस्तों। यहाँ पे चार पुलिस है। ये है दोस्तों फायर ब्रिगेड वाला एक ट्रक, बहुत ही बढ़िया है। कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा ही बढ़िया लग रहा है देखने में। देखो मेरा उंगली से भी ज़्यादा छोटा लग रहा है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा छोटा छोटा हमें यहाँ पे मिल चुका है अभी तक पांच खिलौना। तो चलो पांच खिलौना हाथ में तो आना चाहिए। तो चलो एक एक करके उठाते हैं, क्योंकि दोस्तों छोटा है पर हाथ में तो जगह कम है ना, खिलौना ज़्यादा मिल चुका है हमें। ये देखो ये देखो हमने हाथ में ले लिया पांच खिलौना। तो आगे बढ़ो हमारे साथ। ये देखो दोस्तों यहाँ पे और एक छोटा सा खिलौना। क्या हो रहा है आज दोस्तों, आज इतना छोटा छोटा खिलौना हमें मिल रहा है। ये कौन सा खिलौना है? यहाँ पे तो लिखा हुआ है पुलिस कार। अरे इसका मतलब ये देखो एक पुलिस वाला कार है। वाह दोस्तों यहाँ पे लिखा भी हुआ है। ये देखो एक ही पुलिस है इसके अंदर। तो दोस्तों हमें छह खिलौना मिल चुका है, वो भी छोटा छोटा सा। तो चलो हाथ में अब नहीं आएगा, इसे यहाँ पे ही हमें छोड़ना पड़ेगा और आगे बढ़कर देखते हैं आगे हमें और क्या मिलता है। तो दोस्तों बने रहो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों। ये देखो यहाँ पे है हमारा छह खिलौना, वो भी छोटा छोटा सा। आगे अरे देखो आगे बढ़ने से पहले और एक खिलौना, इससे ये देखो दोस्तों ये तो शायद टूटा हुआ लग रहा है। ये देखो इसका टूटा हुआ पार्ट इसके पास ही गिरा हुआ है दोस्तों, देख लो ये क्या है। यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रक। ये देखो मशीनरी शॉप लिखा हुआ है दोस्तों। ये तो देखने से लग रहा है ये जेसीबी वाला ट्रक है दोस्तों। ये देखो इसके आगे देखो जेसीबी जैसा ही एक हाथ है, पीछे भी ये था दोस्तों। ये देखो ये खुल चुका है। तो चलो कोई बात नहीं, हम इसे इन सभी टॉय के पास ही रख देते हैं, बाद में हम इसे अटैच करने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहो। ये देखो यहाँ पे ढेर सारे खिलौना हम रख के जा रहे हैं आगे। तो चलो आगे बढ़ो हमारे साथ। अरे यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा केले का पेड़ गिरा हुआ है। तो चलो आगे बढ़ो हमारे साथ, देखना है हमें आगे और कुछ मिलता भी है या नहीं। तो ये देखो दोस्तों यहाँ पे देखो, यहाँ पे मिल चुका है हमें और एक खिलौना। तो दोस्तों ये कौन सा खिलौना है? देखो दोस्तों इसका स्माइल कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है, देखो बहुत ही ज्यादा बढ़िया लग रहा है देखने में ही। तो चलो इसे उठाते हैं और दिखा देते हैं आप लोगों को ये कौन सा खिलौना। अरे देखो यार इसमें तो एक ही व्हील अटैच है। देखो इसके आसपास देखो तीन व्हील गिरा हुआ है, एक दो तीन। तो दोस्तों इसका तीनों व्हील खुला हुआ है, इसके पास ही गिरा हुआ है इसका व्हील। तो दोस्तों इसे भी हमें अटैचमेंट करना पड़ेगा। तो उससे पहले बता देता हूँ ये एक ट्रेन इंजन है दोस्तों, देख लो साइड्स का व्यू देख लो। ये देखो इस साइड का व्यू देख लो, यहाँ पे तो एक व्हील अटैच्ड है ही दोस्तों। पीछे से देख लो, ये देखो। तो दोस्तों लगभग हमें एक बहुत बढ़िया वाला खिलौना मिल चुका है। इन तीनों व्हील्स को हमें यहाँ से उठाना है। ये देखो यहाँ से उठा दिया, ये देखो यहाँ से भी ले लेना है। तो चलो इन तीनों व्हील को पहले हाथ में ले लेते हैं और उसके बाद ये टॉय को हम ले जाकर ये देखो आगे जो हमारा खिलौना रख के गए थे ना दोस्तों, इसके पास ही रख देते हैं। ये देखो रख दिया दोस्तों, यहाँ पे देखो बहुत बढ़िया लग रहा है। तो चलो और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमें और आगे क्या खिलौना मिलता है दोस्तों। ये अरे दोस्तों ये देखो आगे और एक खिलौना शायद। अरे ये तो खिलौना जैसा नहीं लग रहा है। अरे ये तो कलेक्टिंग बाकेट है। तो दोस्तों देखो हमें कलेक्टिंग बाकेट मिल चुका है, वो भी रेड कलर का। कितना सुंदर है ये वाला कलेक्टिंग बाकेट। और देखो बाकेट बिल्कुल खाली है दोस्तों। ये देखो इसका ढक्कन है, ये ऐसे बंद भी होगा। वाह दोस्तों हमें कलेक्टिंग बाकेट मिल चुका है, बढ़िया बात है दोस्तों। तो चलो कलेक्टिंग बाकेट को हाथ में लेते ही आगे बढ़ते हैं, क्योंकि हमें और भी आगे बढ़ना है खिलौनों के लिए। तो चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो यहाँ पे और एक खिलौना दोस्तों।
वाह, कितना सुंदर कलर है, ऑसम लग रहा है दोस्तों देखने में ही। देखो कितना ज़्यादा बढ़िया कलर कॉम्बिनेशन है इसका। सिटी से ये देखो दोस्तों यहाँ पे क्या है, ये तो बस ही लग रहा है। हाँ दोस्तों ये तो डबल डेकर बस है। मुझे पहले ये समझ में नहीं आ रहा था दोस्तों ये कौन सा वाला बस है। ये तो डबल डेकर वाला बस है। देखो दोस्तों यहाँ पे डबल डेकर वाला बस में होता है दो फ्लोर। ये देखो दोस्तों नीचे देखो, यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा सीट दिख रहा होगा। ये देखो ऊपर भी एक चेम्बर है जहाँ पे आप लोग बैठ पाओगे दोस्तों। बहुत ही बढ़िया हमें एक डबल डेकर वाला बस मिल चुका है, ट्रैफिक बस सुपर सिटी। तो दोस्तों इसे हम सबसे पहले कलेक्टिंग बाकेट के अंदर ले लेते हैं। इसमें कोई भी प्रॉब्लम तो मेरी नज़र में नहीं आ रहा है दोस्तों। तो चलो फटाफट इसे उठाते हैं, कलेक्टिंग बाकेट के अंदर रखते हैं और कलेक्टिंग बाकेट के ढक्कन बंद कर लेते हैं। तो चलो और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमें और क्या मिलता है यहाँ से। यहाँ पे तो सिर्फ पत्ते ही गिरा हुआ है दोस्तों। देखो कितना बड़ा बड़ा केले की पेड़ गिरा हुआ है यहाँ पे। तो दोस्तों अरे देखो यहाँ पे और एक खिलौना। तो दोस्तों देखो हमें और एक खिलौना मिल चुका है, वो भी ग्रीन कलर का, बिल्कुल पत्ते से मैच करता हुआ कलर है दोस्तों। ये देखो इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा है दोस्तों देखने में। यहाँ पे सच में बहुत ज़्यादा मच्छर है दोस्तों, मच्छर बहुत ज़्यादा कट रहा है। तो चलो जितना जल्दी हो सके यहाँ से हमें निकालना होगा। देख लो दोस्तों ये तो एक जीप कार है, इसका व्हील देखो कितना ज़्यादा बड़ा है और स्ट्रॉन्ग है दोस्तों। ये व्हील मेरे हाथ में आते ही मालूम चल रहा है कि ये खिलौना सबसे ज़्यादा हार्डी वाला खिलौना है। अभी तक जो जो खिलौना मिला है सबसे ज़्यादा हार्डी खिलौना यही है दोस्तों। तो चलो इसे हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि इसका कोई भी प्रॉब्लम मेरी नज़र में नहीं आ रहा है दोस्तों। सभी व्हील तो इसमें मौजूद है, सभी पार्ट इसमें अटैच्ड है दोस्तों। तो चलो फटाफट ये वाला खिलौनों को कलेक्ट कर लेते हैं। तो चलो कलेक्ट कर लिया दोस्तों, दो खिलौना अभी तक हमें कलेक्टिंग बाकेट में मिल चुका है। और दोस्तों ये देखो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले ही देखो और एक खिलौना, कहाँ कहाँ पे खिलौना रखा गया है दोस्तों, आप लोग ही देख लीजिए। ये तो पर्पल एंड वाइट कलर का कोई क्या है दोस्तों, ये तो एक आर्मी वाला बस है। अरे हमें अभी अभी एक बस मिला था बाकेट के अंदर, सॉरी दोस्तों बाकेट के अंदर नहीं, वो पेड़ के पास ही डबल डेकर वाला बस था। और ये देखो ये सिंगल डेकर वाला बस है दोस्तों, ये तो आर्मी वाला बस है, ये आर्मी का काम में आता है दोस्तों। ये देखो यहाँ पे आर्मी का पिक्चर भी है, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है देखने में दोस्तों। इसका कलर कॉम्बिनेशन सच में बहुत बढ़िया है। तो चलो इसे सबसे पहले हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि इसका भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, सब कुछ तो इसमें मौजूद है। चार व्हील से इसमें सीट भी है, सब कुछ इसमें मौजूद है। तो चलो फटाफट इसे कलेक्टिंग बाकेट के अंदर डाल लेते हैं। ये देखो, देखो कलेक्टिंग बाकेट के अंदर ले लिया, तो कलेक्टिंग बाकेट की ढक्कन बंद कर दिया फिर से। तो चलो अरे कलेक्टिंग बाकेट का हैंडल ये देखो। तो दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं, देखो दोस्तों, यहाँ पे सिर्फ पत्ते ही दिखाई दे रहा है दोस्तों, सच में जितना दूर जा रहा हूँ, अरे भाई साहब वहाँ पे शायद कुछ है, देखो तो जरा। हाँ दोस्तों यहाँ पे तो कुछ दिख रहा है हमें, ये तो शायद खिलौना ही है। हाँ दोस्तों ये तो खिलौना है, देखो ये तो एक साइकिल है, वो भी ग्रीन कलर का। वाह दोस्तों बहुत बढ़िया एक साइकिल मिला है। देखो जरा साइकिल का condition, green and yellow colour combination में कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है ये वाला खिलौना। तो दोस्तों इसका कलर कॉम्बिनेशन बढ़िया है, ये खिलौना भी बढ़िया है। तो चलो सबसे पहले हम इसे कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखो खुल जा भाई, ये देखो खुल गया। ये देखो कलेक्टिंग बाकेट को बंद कर दिया। तो चलो कलेक्टिंग बाकेट को यहाँ से उठा, और अरे भाई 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 देखो दोस्तों आजू बाजू खिलौना ही खिलौना। ये देखो इस साइड में भी खिलौना, इस साइड में भी खिलौना। तो चलो सबसे पहले उठाते हैं इसे। ये कौन सा खिलौना है? अरे दो दो एक साथ। अरे दोस्तों ये तो auto rickshaw ही है। अरे इसका व्हील चेम्बर गायब है। ये देखो इसका व्हील चेम्बर इसके पास ही गिरा हुआ था दोस्तों। देखो बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है, कोई भी पार्ट तो इसमें से मिसिंग नहीं है दोस्तों। इसका तीनों व्हील इसमें अटैच दिख रहा है हमें। और दोस्तों देखो इसका जस्ट यहाँ से व्हील चेम्बर ही खुला हुआ है। लगभग कंडीशन बहुत ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। मच्छर इतना ज़्यादा काट रहा है ना दोस्तों इस जंगल में कि क्या बताऊँ। तो दोस्तों और एक बार आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, मैं हर रोज़ ही सभी वीडियो में लगभग बोलता ही हूँ दोस्तों, आप लोग ऐसा कुछ करने की बिल्कुल कोशिश ही मत करना दोस्तों। हम हर रोज़ किसी ना किसी नए जंगल में जाते हैं, खिलौना ढूंढते हैं। आप लोगों को कल का एक्सपीरियंस मैं बता देना चाहता हूँ। मैं जब वीडियो बनाकर घर जा रहा था दोस्तों, अचानक मेरे सामने बहुत ही जहरीला एक सांप दिखा था दोस्तों। उस वजह से मुझे अभी भी डर लग रहा है दोस्तों। तो मैं बार बार बता देना चाहता हूँ दोस्तों, हम तो रिस्क लेते हैं, आप लोग मत लीजिए। आप लोग जस्ट वीडियो देखिए और खुद को एंटरटेनमेंट कीजिए दोस्तों। हम बहुत ज़्यादा ही मेहनत करते हैं जस्ट आपके सपोर्ट के लिए। कुछ दिनों से देख रहा हूँ दोस्तों, कुछ दिनों क्या कुछ मंथ से देख रहा हूँ दोस्तों, लगभग तीन साढ़े तीन मंथ हो चुका है दोस्तों। आप लोग मुझे सपोर्ट ही नहीं कर रहे हो दोस्तों। जितना भी वीडियो ला रहा हूँ आप लोग ठीक से देख ही नहीं रहे हो दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों मेहनत को थोड़ा सपोर्ट कीजिए, एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए दोस्तों। तो चलो इसे कलेक्टिंग बाकेट के अंदर फटाफट कलेक्ट कर लेते हैं। ये देखो कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लिया, इसे यहाँ पे छोड़ते हैं। और ये इस पार कुछ खिलौना है, तो ये कौन सा खिलौना है दोस्तों? ये तो एक ट्रैक्टर है। अरे हाँ दोस्तों यहाँ पे लिखा भी हुआ है mini tractor, पर mini tractor का आगे का व्हील खुला हुआ है और देखो इसके पास ही गिरा हुआ है इसका व्हील। तो दोस्तों आज तो हमें सभी खिलौना मिला है बढ़िया बढ़िया, और जो भी टूटा हुआ था सब कुछ उसके पास ही हमें मिल चुका है। तो चलो कलेक्टिंग बाकेट तो हमारा यहाँ से फुल भी हो चुका है, हमें और अंदर नहीं जाना है दोस्तों, क्योंकि इतना ज़्यादा मच्छर काट रहा है, हम पागल हो रहा हूँ दोस्तों। तो चलो बाहर भी और भी ज़्यादा खिलौना रखा हुआ है हमारे लिए, तो उन सभी को लोड करेंगे तो ये बाकेट इतना ज़्यादा फुल हो जाएगा कि हम ले भी नहीं जा पाएंगे। तो चलो सबसे पहले हम यहाँ से निकालते हैं और उन सभी खिलौनों को कलेक्ट कर लेते हैं। ये देखो दोस्तों यहाँ पे हमने ढेर सारे खिलौना रखे थे दोस्तों। तो चलो फटाफट इन सभी को बाकेट के अंदर डालते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर डाल दिया। ये हमारा train इंजन। और ख़ास करके दोस्तों देखो आज मिला है हमें बढ़िया बढ़िया छोटू छोटू सा प्यारा प्यारा सा खिलौना। तो इन सभी को भी हमें कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट करना है। तो दोस्तों देखो कलेक्टिंग बाकेट और बंद नहीं होगा। तो दोस्तों देख लो कलेक्टिंग बाकेट हमारा फुल हो चुका है, हम ढेर सारे खिलौना कलेक्ट भी कर लिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, इन सभी को अटैचमेंट भी करना है। जिस जिसका जो भी चीज़ अटैचमेंट करना होगा आप लोगों के सामने ही हम अटैचमेंट करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे भी, सिखाएंगे भी। तो दोस्तों सीखने के लिए हमेशा बने रहो हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके। तो दोस्तों आगे बढ़ो, बहुत ज़्यादा अटैचमेंट करना है हमें। तो चलो मिलते हैं अटैचमेंट पॉइंट पे, ओके। तो देखो दोस्तों लेकर आ चुका हूँ फिर से सभी खिलौना को। इन सभी को हमें अटैचमेंट भी तो करना है। आप लोगों को दिखाया कैसे हम खिलौना ढूंढे और कहाँ पे गए थे खिलौना लेने। तो दोस्तों हम हर रोज़ जाते हैं किसी नए जगह पे दोस्तों खिलौनों की खोज में, और हमें खिलौना मिलता भी है। खिलौना मिलता तो है दोस्तों, ऐसा ऐसा कुछ देखने को भी मिलता है दोस्तों। खिलौना ढूंढने जाने में भी बहुत ज़्यादा ही डर लगता है, फिर भी हम जाते हैं आप लोगों के लिए, आपको एंटरटेनमेंट करने के लिए। तो प्लीज़ हमारे साथ बने रहो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। बार बार आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को एक लाइक कर दो। आपको तो सिर्फ एक बटन ही दबाना है दोस्तों, जस्ट घर पे बैठ के आप लोग देखते तो हो, पर रियल में बहुत कुछ होता है दोस्तों। बस इतना ही आप लोगों से मांगता हूँ कि हमारे साथ बने रहो और देखते रहो। तो देख लो दोस्तों, हम सबसे पहले अटैचमेंट करेंगे ये वाला train इंजन को। train इंजन खास करके मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया दोस्तों, इसका स्माइल मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो इसका तीन व्हील अटैचमेंट करना है, इसका तीन व्हील जल्द से जल्द हम अटैचमेंट कर देंगे। तो देख लो यहाँ पे हमें इसका व्हील भी तो मिल चुका था, ये देखो इसका तीनों व्हील यहाँ पे है। तो सबसे पहले हम अटैचमेंट करते हैं इसका पीछे का व्हील। तो पीछे का व्हील का साइज थोड़ा बड़ा लगा था मुझे, ये देखो दोस्तों सेम ही है, सेम नहीं है दोस्तों, पीछे का व्हील थोड़ा बड़ा है। ये देखो यहाँ पे हम जस्ट डाल देते हैं, ये देखो। तो दोस्तों देख लो इसका पीछे का व्हील लग चुका है यहाँ पे। अब जस्ट हमें इसका आगे का व्हील अटैच करना होगा। ये देखो यहाँ से जस्ट रॉड को डालना है, इस छेद में से डाल दिया दोस्तों। अब जस्ट घुमा लेना है तो घुमा लिया। अब घुमा कर क्या करना है, देखो यहाँ पे जस्ट इस रॉड में ये वाला व्हील को डाल दो। ये देखो ये बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुका है। अब देखो कैसे चल रहा है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया। वाह, इसमें तो, तो घंटी का भी आवाज आ रहा है दोस्तों, ध्यान से सुनो। ये देखो वाह, बहुत बढ़िया। तो चलो इसे साइड में रख दिया, साइड में चला गया दोस्तों। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि है हमारा ये mini tractor का अटैचमेंट। वो नो, mini tractor लाते वक्त इसका पीछे का एक व्हील खुल गया था दोस्तों, हमने तो नोटिस ही नहीं किया। इसका आगे का व्हील खुला हुआ था, पीछे का कोई भी व्हील मिसिंग नहीं था दोस्तों। ये देखो बाकेट के अंदर पड़ा हुआ है इसका व्हील। तो चलो निकाल लेते हैं इसका व्हील यहाँ से। ये देखो निकाल लिया। अब जस्ट सिंपली हम इस रॉड में इसे अटैच कर देंगे क्योंकि ये अटैच था ही दोस्तों पहले से। और ये देखो हमें छोटा-छोटा दो व्हील मिला था, ये आगे का व्हील है, इसमें रॉड भी है। ये देखो रॉड को जस्ट छेद में से डाला, अब जस्ट घुमा लिया। अब घुमा कर क्या करना है देख लो, यहाँ पे जस्ट इस रॉड में ये वाला व्हील को प्रेस कर देना है। तो देखो दोस्तों कितना सिंपल अटैचमेंट है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल अटैचमेंट है। आप लोगों को चलाकर भी दिखा देता हूँ ये वाला ट्रैक्टर। वाह दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया साउंड निकल रहा है इसके इंजन से। तो चलो इसे भी साइड कर देते हैं, साइड कर दिया। अब आते हैं दोस्तों हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि है हमारा ये वाला auto rickshaw का अटैचमेंट। तो auto rickshaw का अटैचमेंट भी बहुत ज़्यादा ही सिंपल था, इसका जस्ट व्हील चेम्बर अटैच करना था। तो देख लो दोस्तों यहाँ पे एक छेद है, यहाँ पे एक छेद है, और देखो ये व्हील चेम्बर में देखो यहाँ पे एक लॉक है और यहाँ पे एक लॉक है। तो दोनों लॉक इस छेद में चला जाएगा। ये था अंदर का पार्ट, ये है बाहर का पार्ट। तो देख लो दोस्तों यहाँ पे जस्ट हमें बैठाना है, पीछे से जस्ट लॉक को निकाल देना, ये देखो अंदर डाल देना है इस छेद का, और यहाँ पे जस्ट प्रेस कर देना है। ये देखो प्रेस करते ये बिल्कुल परफेक्टली जुड़ चुका है दोस्तों। तो चलो जुड़ चुका है तो इसे भी हम साइड कर देते हैं। ये देखो साइड में चला गया। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि है हमारा आखिरी वाला अटैचमेंट दोस्तों। ये है हमारा ये जेसीबी का अटैचमेंट, ट्रक वाला जेसीबी। ये देखो यहाँ पे बाकेट में इसका बिछड़ा हुआ पार्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे जस्ट ये देख लो, यहाँ पे हमें ये वाला जो रॉड है जस्ट इस छेद में से डालना है। ये देखो छेद में से डाल दिया। अब जस्ट ये वाला पार्ट यहाँ पे लगाना बाकी है। ये देखो, ये देखो दोस्तों जुड़ चुका है हमारा ये वाला जेसीबी। तो जेसीबी रेडी है। तो दोस्तों जेसीबी को भी हम साइड कर देंगे। ये देखो जेसीबी को हम साइड कर देते हैं। ये देखो जेसीबी को साइड कर दिया। तो चार खिलौना अटैचमेंट था, चारों खिलौना का अटैचमेंट हम कर दिए दोस्तों। अब देखो जो जो खिलौना यहाँ पे है ना दोस्तों सब कुछ बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में था। ये जीप, ये जीप कर था दोस्तों, ये भी बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था, इसे भी साइड कर देते हैं। ये देखो ये डबल डेकर वाला बस, इसे भी हम साइड कर देते हैं क्योंकि ये भी बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में था। ये है हमारा आर्मी वाला बस, ये भी बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था, तो इसे भी साइड कर दिया। और दोस्तों यहाँ पे एक साइकिल मिला था हमें, साइकिल का कंडीशन और भी ज़्यादा बढ़िया था, तो साइकिल को भी हम साइड कर देते हैं। ये देखो साइड कर दिया। और दोस्तों ये छोटा छोटा सा कार, छोटा छोटा सा TOY, ये था ट्रक, ये था स्कूल बस, ये था एम्बुलेंस, और ये था पुलिस कार, ये देखो, और ये था दोस्तों फायर ट्रक, ये था दोस्तों एक प्राइवेट कार। तो चलो दोस्तों देख लो आज का सभी खिलौना आप लोगों को दिखा दिया। ऐसे मजेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करके। मिलेंगे आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।